दोस्तों हम सबी जानते हैं कि जल्दी ही हमारे गोल्डन मांग ने यानी जंकू का बर्डे आने वाला है और दोस्तों ऐसे में जहां दुनिया भर की आर्मी ने बहुती सारे एक्साइटिंग प्लांस को रिवील करा है वही इस बार हमारी इंडियन आर्मी भी पीछे नहीं हटी है और दोस्तों आने वाले जंकू के बर्डे के लिए हमारी इंडियन आर्मी ने अभी सही प्लांस बनाने शुरू कर दिये हैं और इन प्लांस को डिस्क्लोज करना भी स्टार्ट कर दिया है और इन में से एक बहुत ही exciting plan हमारे सामने भी आया है जो हम आपके साथ इस वीडियो में share करने वाले है ताकि आप भी इस plan का हिस्सा बन के हमारे golden मांगने का birthday celebrate कर सके तो दोस्तों अगर आप में से किसी को नहीं पता तो मैं बता दू कि हमारे golden मांगने का birthday सब्टेंबर 1 को आने वाला है यानि दोस्तों जल्दी ही हमारे golden मांगने finally 25 years के पूरे हो जाएंगे हाला कि दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते ही है कि हमारे जंको को animals से काफी जदा प्यार है तो हमारे इंडियन आर्मी ने भी जंको के birthday के लिए एक ऐसा ही बहुती प्यारा project launch किया है तो दोस्तों हमारी इंडियन आर्मी जो basically Delhi NCR से belong करती है उन्होंने बताया है कि वो cannot place में एक बहुती बड़ी drive organize करने वाली है दोस्तों actually ये drive especially dogs के लिए रखे जाने वाली है और दोस्तों ये drive इंडिया में 3 September को organize करी जाएगी दोस्तों खास बात तो ये है कि इस drive में कोई भी participate कर सकता है और जिन्होंने इस drive को launch किया है आप उसे contact करके अपना नाम यहाँ पर register करवा सकते हैं दोस्तों basically काफी सारी इंडियन आर्मीज चाहती है कि वो जंको के बर्दे पर कुछ बहुत ही अच्छा और प्यारा करें जिसके वज़े से वो dogs के लिए एक बहुत ही खास चीज़ करने वाली है दोस्तों इंडियन आर्मीज ने recite किया है कि अपनी इस drive के दोरान वो काफी सारे stray dogs यानि जो यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं उनके गले में एक reflective collar लगाने वाली है दोस्तों काफी सारे इंडियन आर्मीज का मानना है कि ऐसा करने से काफी सारे dogs जो गलती से accident में मारे जाते हैं उनकी life बचाई जा सकती है क्योंकि दोस्तों अक्सर यह dogs या फिर animals रात के टाइम पर streets पर यूँ ही घूमते रहते हैं और काफी सारी गाडिया इने नहीं देख पाती लेकिन अगर इनके गले में reflective collar लगे होंगे तो उनकी reflection से गाडी वालों को पता चल जाएगा कि रोड पे कोई dog या फिर animal है और काफी सारे dogs की life save हो जाएगी दोस्तों साथी साथ बताया जा रहा है कि per dog के लिए जो भी collar लगाया जाएगा उसकी cost सिफ और सिफ 50 रुपीज है यानि कोई भी जो इस drive में participate करना चाहता है वो donate करके अपनी तरफ से एक collar भी दे सकता है दोस्तों धीरे धीरे काफी सारे इंडियन आर्मी इस drive से जुड़ती जा रही है और जैसे जैसे ये project viral होता जा रहा है उमीद है कि काफी सारे लोग इसमें participate करेंगे और इंडिया से ये project BTS के सामने ज़रूर पहुच रहेगा दोस्तों इंडियन आर्मी का मानना है कि ऐसा करने से जंको के बर्दे को special बनाया जा सकता है बिकोज उनको dogs काफी जादा पसंद है उनके पास खुट भी काफी सारे pet dogs है और वो जब भी किसी dog से मिलते हैं तो उन्हें काफी खुशी मिलती है तो दोस्तों मुझे कमेंच में ज़रू बताएं कि जंको के इस खास बर्दे प्रोजेक का हिस्सा आप बनने वाले हैं या पिर नहीं और जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में